HARE KRISHNA. Shrimad Bhagavad Gita अध्याय छहों, श्लोक नंबर टे। हिन आध्यात्मिक जगत में प्रवेश करण खां पहिरीं हृदय में जेके संसारी ॻाल्हियूं हली रहियूं आहिनि ऐं ॿुद्धीअ में जेके संसारी वीचार हली रहिया आहिनि, उन्हनि खे हिकु पासे रखो ऐं पूरी श्रद्धा सां हृदय सां भॻवान सां प्रार्थना कंदे हुए मंगलाचरण कंदासीं, ताकि असां जेकी कुझु पढ़ी रहिया आहियूं उनजो पूरो पूरो लाभ प्राप्त थी सघे, जेको आहे भॻवान श्री कृष्ण जे चरणनि में प्रेम जी प्राप्ति। ऐं मंगलाचरण असांजी श्रीमद् भगवद गीता जीअं जो तीअं जे पेज नंबर वन ते। त जेकॾहिं तव्हां अञा ताईं Shrimad Bhagavad Gita as it is नाहे वरिती आहे त मुंहिंजी तव्हां सां रिक्वेस्ट आहे की कृपया अवश्य Shrimad Bhagavad Gita as it is वठो, छाकाणि त जेसि ताईं इहा भगवद गीता न हूंदी असां भगवद गीता जे रियल एसेंस खे सम्झी न सघंदासीं। ॾाढो सरलता सां इहा भगवद गीता असांखे मिली सघे थी। जेकॾहिं तव्हांजे एरिया में नथी मिले त माँ तव्हां मूंखे मैसेज कयो, माँ तव्हांखे टी सी एस कंदसि। भगवद गीता जी प्राइस आहे पंज सौ रुपया, लेकिन जेकॾहिं तव्हां नथा ॾेई सघो त कोई ॻाल्हि कोन्हे, माँ पंहिंजे ओन सां पंहिंजे तरफ़ सां तव्हांखे भगवद गीता ॾियण लाइ तयारु आहियाँ। लेकिन हथ जोड़े विनती आहे की श्रीमद् भगवद गीता जीअं जो तीअं श्रील प्रभुपाद जी जे द्वारा लिखियल इहा भगवद गीता ई असांखे श्रीमद् भगवद गीता जे वास्तविक अर्थ खे सम्झाइण में असांजी सहायता करे सघे थी। श्रीमद् भगवद गीता जीअं जो तीअं पेज नंबर वन ते भूमिका में लिखियल आहे। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्री राधा कृष्णपादा सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितं च। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिका कान्ता श्रीराधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौरङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौरभक्तवृन्द। HARE KRISHNA HARE KRISHNA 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 HARE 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 RAM HARE RAM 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 HARE HARE। ग्रंथराज श्रीमद् भाग भगवत गीता मात की जय। श्रीमद् भगवत गीता अध्याय छहों जंहिंजो नालो आहे ध्यान योग ऐं श्लोक नंबर टे। भॻवान श्री कृष्ण जे मुखारविंद माँ निकितल इन्हनि अत्यंत ई पवित्र शब्दनि खे मूंसां गॾोगॾु पढ़ण जो प्रयास कयो। भॻवान चवनि था, आरुरुक्षुर्मुनिर्योगं कर्म कारणमुच्यते योगारूढस्य तस्यैव शमः कारणमुच्यते। आरुरुक्षुर्मुनिर्योगं कर्म कारणमुच्यते योगारूढस्य तस्यैव शमः कारणमुच्यते। आरुरुक्षुर्मुनिर्योगं कर्म कारणमुच्यते योगारूढस्य तस्यैव शमः कारणमुच्यते। शब्दनि जी माने ॾिसो। आरुरुक्षुर्मुनिर्योगम, आरुरुक्षो मतिलबु जंहिं अञा योग शुरू कयो आहे, मुनि माना ऋषि, ऋषि जो योगम यानी अष्टांग योग सृष्टो। कर्म कारणम उच्यते, कर्म यानी कार्य, कार्य या कर्म, कारण माना साधन, उच्यते माना चवाए थो। योगारूढ़स्य तस्यैव, योगारूढ़ अर्थात योग चवंदा आहिनि योग खे आरूढ़स्य जंहिं प्राप्त कयो आहे योग जी स्थितीअ खे तस्य उन जी एव पक ई शमः कारणम् उच्यते। शमः माना भौतिक कार्यनि जे बंधन बंदि थियण खे कारणं यानी साधन उच्यते यानी चयो वञे थो। तर्जुमो भॻवान श्री कृष्ण अॼु कंहिंखे कार्य करणु घुरिजे या कंहिंखे न करणु घुरिजे, यानी संन्यास ऐं कर्म जे विषय में ॾाढे सुंदर रीति से ॿुधाए रहिया आहिनि। योग जे जेके ॿ स्तर आहिनि उन्हनि जे बारे में भॻवान चवनि था। तर्जुमो उन माण्हूअ लाइ जेको अष्टांग योग सृष्टि में नئون आहे, कर्म खे साधन चइबो आहे, ऐं उन माण्हूअ लाइ जेको अॻु में योग में मथे चढ़ियल आहे, सभिनी भौतिक कार्यनि जे त्याग खे साधन चइबो आहे। माना ॿ हिते योग भॻवान ॿुधाए रहिया आहिनि। हिकिड़ो जेको अष्टांग योग जे सृष्टि में नئون आहे, माना अञा स्टार्ट कयो अथई, उन जे लाइ कर्म साधन चइबो आहे, ऐं जेको अॻु में योग में मथे चढ़ियल आहे, माना हायर स्टेज ते जेको आहे, उन लाइ सभिनी भौतिक कार्यनि जे त्याग खे साधन चए थो। श्रील प्रभुपाद जी ॾाढी सुहिणे तरीक़े सां सम्झाईंदा। असां सभु प्रेम सां श्रील प्रभुपाद जे तात्पर्य खे सम्झंदासीं। श्रील प्रभुपाद की जय। श्रील प्रभुपाद जी चवनि था, श्रील प्रभुपाद जी चवनि था, परम ईश्वर सां माण्हू खे जोड़ण वारे विधीअ खे योग चइबो आहे। योग जो मतिलबु छा आहे? भॻवान सां संबंध जोड़ण। इन जी भेट हिकु ॾाकुण सां कई वञे थी, जंहिंजे दौरान ऊचे में ऊचे आध्यात्मिक अनुभव अनुभूति खे प्राप्त कजे थो। ॾाकुण जीव आत्मा जे सभ खां हेठि भौतिक दर्जे खां शुरू थिए थी ऐं शुद्ध आध्यात्मिक जीवन में पूर्ण आत्मा साक्षात्कार ताईं मथे चढ़े थी। क़िस्मनि क़िस्मनि ऊचाइयुनि जे अनुसार ॾाकुण जा जुदा जुदा हिस्सा जुदा जुदा नाला नालनि सां ॼाणा वञनि था, पर सभिनी खे मिलाए पूरे ॾाकण खे योग चइबो आहे ऐं इन खे टिनि हिस्सनि में विरायो वञे थो, जीअं ज्ञान योग, ध्यान योग, भक्ति योग। ॾाकुण जी शुरूआत खे योग आरूढ़ अवस्था चइबो चइबो आहे ऐं सभ खां ऊची स्थितीअ खे योग आरूढ़ चयो वञे थो।
अष्टांग योग सृष्टि जे संबंध में जीवन जे नियमनि वारनि सिद्धांत जे मार्फ़त समाधीअ में प्रवेश करण जूं शुरूआती कोशिशूं ऐं जुदा जुदा आसन ग्रहण करण जो अभ्यास, जीअं घणे क़दुरु शरीर कसर शारीरिक कसरतूं आहिनि, उन्हनि खे सकाम कर्म सम्झियो वेंदो आहे। अहिड़ा सभु कार्य इंद्रियनि खे वस में करण लाइ पहिरीं मन जो संतुलन बराबरि रखण में मदद कनि था। जॾहिं कोई समाधीअ जे अभ्यास में सफल थी वञे थो, तॾहिं हू सभिनी विघ्ननि में विझंदड़ मानसिक कार्यनि खे बंदि कंदड़ बंदि करे छॾे थो। पर कृष्ण भावना भावित पुरुष शुरूआत खां ई समाधीअ में स्थित आहे, छाकाणि त हू सदाई कृष्ण जो ध्यान करे थो ऐं लगातार कृष्ण जी सेवा में लॻण हुअण करे उनखे सभई भौतिक कार्यनि खे त्याग कयल सम्झियो वेंदो आहे। श्रील प्रभुपाद की जय। मूकं करोतु वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरं यत्कृपातमहं वंदे श्रीगुरुं दीनतारणं परमानन्दमाधवं श्री चैतन्य ईश्वरम्। ग्रंथराज श्रीमद् भगवत गीता माता जी जय। त हिते भॻवान असांखे योग जे विषय में ॿुधाइनि था, छाकाणि त भॻवान खां अर्जुन हिकिड़ो प्रश्न कयो की संन्यास बहितर आहे या कर्म, यानी कि असांखे कर्म खे छॾे ॾियणु घुर्जे या कार्य करे करणु घुर्जे। तॾहिं भॻवान श्री कृष्ण चयो, अनाश्रितः कर्मफलं कार्यं कर्म करोति यः स सन्यासी च योगी च न निर अग्निर् न चाक्रिय। पिण श्लोक में भॻवान ॿुधायो त जेको माण्हू पंहिंजे कर्म जे फलनि में आसक्ति नथो रखे ऐं जेको पंहिंजो कर्तव्य सम्झी करे कार्य करे थो उहो सन्यासी आहे ऐं उहो ई सची यो सचो योगी आहे, न त उहो जेको अग्नि नथो ॿारे या यज्ञ वग़ैरह या ॿिया दान नथो करे। यानी हिते भॻवान संन्यास छॾण खे न, कर्म छॾण खे न, बल्कि कर्म जे फल खे छॾण जो चयो आहे।
छाकाणि त इच्छा खे त्यागण खां सवाइ को बि योगी बणिजी नथो सघे। तंहिं करे जंहिंखे संन्यास सॾिजे थो उन खे भॻवान चवनि था त ॿिए श्लोक में भॻवान ॿुधाइनि था की यम संन्यासमिति प्राहु योगं तं विद्धि पांडव न हि संन्यसत संकल्पो योगी भवति कश्चन। की हे पांडव जा पुट, तोखे ॼाणणु घुर्जे त जंहिंखे संन्यास चइबो आहे इहो बि योग वांगुरु या परब्रह्म सां जुड़ण वांगुरु आहे। छाकाणि त माण्हू कॾहिं कॾहिं बि योगी नथो बणिजी सघे जेसि ताईं हू इंद्रिय तृप्तीअ जी इच्छा खे नथो त्यागे। यानी योगी बणिजण लाइ इंद्रिय तृप्तीअ जी इच्छा खे असांखे त्यागणो आहे। ऐं हिते अॻियाँ भॻवान श्लोक नंबर टे में ॿुधाइनि था त हे अर्जुन, शुरूअ में त तोखे कर्म करणो ई पवंदो, छाकाणि त जेकॾहिं मन में कर्म जी वासना आहे ऐं इंद्रियनि सां कर्म न कजे त मिथ्याचारी स उच्यते। कर्म इंद्रियाणि संयम्य य आस्ते मनस स्मर। इंद्रियनि खे रोकींदासीं, मन में उहा ई ॻाल्हि हूंदी त पोइ उहो त्यागी न आहे बल्कि मिथ्याचारी आहे। भॻवान अञा ताईं उन ई ॻाल्हि ते टिकिया पिया आहिनि त जीव खे कर्म अवश्य करणु घुर्जे, लेकिन कर्म करण जो तरीक़ो कहिड़ो हुजे की कार्य कजे पर अनाश्रित्य रहिजे। अनाश्रित्य हिन शुरू हिन अध्याय जो शुरुआत जंहिं शब्द सां भॻवान कयो आहे उहो आहे अनाश्रित्य, यानी कर्म जे फलनि में आश्रण आश्रय न वठिजे। अॼु जे समाज में हर कोई कार्य छा जे लाइ कंदो आहे? सिर्फ़ और सिर्फ़ कर्म फल जी प्राप्तीअ लाइ कंदा आहिनि, मतिलबु आश्रित्य थी कंदा आहिनि, अनाश्रित्य थी न कंदा आहिनि। हिते ॾिसूं असां हर हिकु जीवन जे हर हिकु मैदान में कोई बि जीव अॻियाँ वञे थो त उन में जॾहिं उनजो उत्साह घटि थींदो आहे, जीअं आई I T जो कोई अगरि न स्टूडेंट आहे, उनखे डिग्री प्राप्त करणी आहे, अगरि उनजो उत्साह ख़तमु थी वेंदो त सभई उनजा जेके फ्रेंड्स आहिनि, जेके रिलेटिव्स आहिनि, उहे सभु छा छा उनखे चवंदा की की तूं थोरो पढ़, बसि थोरो त आहे, तोखे डिग्री मिली वेंदी, तोखे केॾो सम्मान मिलंदो, केॾो मान मिलंदो, केॾो धन मिलंदो। यानी कर्म कर्म जो फल आहे उनजे उत्साह जेको आहे उन जे ॿुधण खां पोइ ई असांखे कार्य करण जी प्रेरणा मिलंदी आहे। जेसि ताईं कर्म जे फल में इच्छा न आहे त कोई जीव जे अंदरि कर्म करण जी इच्छा न हूंदी, परंतु कर्म फल जो त्याग करण सां जेको लाभ मिलंदो आहे उन्हनि सभिनि भौतिक फलनि जे प्राप्तीअ खां मथे आहे, हाईएस्ट आहे। छाकाणि त कर्म फल जे त्याग सां कृष्ण प्रसन्न थींदो आहे ऐं जॾहिं कृष्ण प्रसन्न थींदो आहे तॾहिं असांखे संतुष्टि प्राप्त थींदी आहे। ऋषिकेन ऋषिकेश सेवया भक्ति उत्तमा, कि इन्हनि ऋषि खे ऋषिकेश भॻवान खे इन इंद्रियनि सां जेकॾहिं असां प्रसन्न कयूं तॾहिं उहा उत्तम भक्ति आहे। ऐं जॾहिं भॻवान प्रसन्न थींदो आहे तॾहिं जीव, अगरि ॾिठो वञे त असां भौतिक जेको बि कार्य कंदा आहियूं, जेको भौतिक सुखनि जे द्वारा असांखे जंहिं शइ जी तलाश आहे उहा छा आहे? संतुष्टि, आनंद। लेकिन इहो तरीक़ो बिल्कुलु ग़लति आहे, छाकाणि त असांखे सुख छा में घुर्जे? हर हिकु शइ में घुर्जे, हा न? ऐं कॾहिं घुर्जे? सुबुह जो घुर्जे या शाम जो घुर्जे? हर समय घुर्जे, हर हिकु शइ में घुर्जे, हर समय घुर्जे ऐं हर जाइ ते घुर्जे। जिते बि असां आहियूं, घर में आहियूं, स्कूल में आहियूं, ऑफ़िस में आहियूं, ड्यूटी ते आहियूं, घुमण विया आहियूं, हर जाइ ते घुर्जे। त सिर्फ़ भॻवान ही हिकिड़ो आहे जेको हर समय आहे, हर कंहिं में आहे ऐं हर जॻह ते आहे। तंहिं करे जॾहिं भॻवान खे असां आनंदित कंदा आहियूं तॾहिं असां आनंदित थींदा आहियूं। त अॼु भॻवान श्लोक नंबर छह में योग जे ॿिनि स्तरनि खे ॿुधाइनि था। योग जे ॿ स्टेज आहिनि, उन्हनि खे ॿुधाइनि था। ऐं उहे कहिड़ा स्टेज आहिनि? आरुरुक्षो मुनिर्योगम कर्म कारणमुच्यते योगारूढ़स्य तस्यैव शमः कारणम। हिकिड़ो आहे आरुरुक्ष, हिकिड़ो आहे योग आरूढ़। आरुरुक्ष जंहिंखे चवंदा आहिनि योग जे स्टार्ट जे स्तर खे, यानी जंहिं अञा जस्ट योग स्टार्ट कयो आहे उन्हनि खे उन खे चवंदा आहिनि आरुरुक्ष। योग खे असां ईअं सम्झूं जीअं श्रील प्रभुपाद जी तात्पर्य ॿुधायो, योग हिकिड़ी सीढ़ी आहे। सीढ़ी कीअं हूंदी आहे? ॾाकुण, ऐं उन ॾाकुण जो जेको फर्स्ट स्टेप आहे, पहिरियों सीढ़ीअ जो जेको ॾाको अथसि उहो आहे जेको उन सीढ़ीअ ते कदम रखंदो आहे न, उनखे योग आरुरुक्ष चइबो आहे। This is the beginning stage, प्रारंभिक अवस्था आहे कहिड़ी? योग आरुरुक्ष। ऐं आरुरुक्ष जो मतिलबु छा आहे? जेको योग आरुरुक्ष आहे, अञा योग खे स्टार्ट कयो अथई, उन जे लाइ हिते जेको भॻवान जो आदेश आहे सो छा आहे? योग आरुरुक्षो मुनिर्योगम कर्म कारणम उच्यते। त उनखे कर्म करणु घुरिजे, उनखे पंहिंजे कर्मनि खे त्यागणु न घुरिजे। ऐं ॿियो कहिड़ो आहे? ॿियो स्टेज आहे योग आरूढ़स्य। इहो आरूढ़ कंहिं कंहिंखे चवंदा आहिनि? आरूढ़ मतिलबु वेहण, कंहिंजे मथां वेहंदा आहियो न, जीअं भॻवान विष्णुअ खे चवंदा आहिनि गरुड़ आरूढ़, जेको गरुड़ ते वेठो हुजे। आरूढ़ जो मतिलबु परफेक्ट, सिधी आहे। ऐं सीढ़ी जेकी हूंदी आहे सा छाजे लाइ हूंदी आहे? हेठि खां मथे वञण लाइ हूंदी आहे, हा न? ऐं सीढ़ी जेकी आहे उन ते असां धीरे धीरे अगरि कदम रखंदासीं त स्टेप बाय स्टेप असां अॻिते वधंदासीं। उन ई तरह योग जी सीढ़ी बि हेठि खां मथे वठी वञण लाइ आहे। ऐं लोएस्ट छा आहे? लोएस्ट जेको आहे उहो छा आहे? त हर को माण्हू संसार में फल ऐं इंद्रिय तृप्तियुनि जे कारण कर्म करे थो, हा न? असां जेकॾहिं ॾिसूं, असांजी जेसि ताईं दृष्टि वञे थी, हर को माण्हू कर्म छाजे लाइ करे थो? इन जे फल लाइ या फिर इंद्रिय तृप्तीअ जे कारण। ऐं इन जो कारण छा आहे? छाकाणि त जीव खे ज्ञान न आहे, आध्यात्मिक ज्ञान न हूंदो अथसि ऐं जीव भौतिक चेतना में पाण खे शरीर सम्झी इंद्रिय तृप्तीअ लाइ कार्य कंदो आहे। ऐं इन इंद्रिय तृप्तीअ जे लाइ कार्य करण जो लाभ जेको थींदो आहे, रिज़ल्ट छा थींदो आहे की कॾहिं उनखे पक्षी बणिजी करे अचिणो पवंदो आहे, कॾहिं उनखे पशु बणिजी करे अचिणो हूंदो आहे, कॾहिं उनखे गटर जो कीड़ो बणिजी करे अचिणो हूंदो अथसि। वास्तव में भक्तो, मनुष्य जीवन हिकु अपॉर्चुनिटी आहे, हिकिड़ो अहिड़ो अवसर भॻवान असांखे ॾिनो आहे जंहिंमें आध्यात्मिक जीवन जी प्राप्ति संभव आहे। सिर्फ़ इहो मनुष्य जीवन ई आहे जंहिंमें असां भॻवत प्राप्ति करे सघूं था। लेकिन वॾे अफ़सोस सां भॻवान चवनि था, मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चित् यतति सिद्धये। हज़ारनि मां को हिकिड़ो सोचींदो आहे की माँ मनुष्य बणियो आहियाँ, हाणे मूंखे अॻियाँ वधणो आहे। बाक़ी त सभु उहे ई कुतनि ॿिलियुनि वारा कार्य कंदा आहिनि, आहार निद्रो भय मैथुन। सिर्फ़ सभु सभु मनुष्य आध्यात्मिक रस्ते ते न हलंदा आहिनि। तॾहिं त भॻवान चयो हज़ारनि मां को हिकिड़ो ईंदो आहे। ऐं।
उन्हनि माँ बि को हिकिड़ो हूंदो आहे जेको भॻवान श्री कृष्ण खे कश्चिन् माम वेति तत्वतः, तत्व सां सम्झंदो आहे। हिते श्रील प्रभुपाद जी ॾाढे सुहिणे तरीक़े सां ॿुधायो की योगा जी सीढ़ीअ खे टिनि भाॻनि में डिस्ट्रीब्यूट कयो वियो आहे। माना हिकिड़ो योग हिकिड़ो ई आहे, लेकिन उन जो सीढ़ियूं कहिड़ियूं, सीढ़ीअ ते ॾाका कहिड़ा आहिनि? ध्यान योग आहे, ज्ञान योग आहे ऐं भक्ति योग आहे। के माण्हू ईअं ॿुधाईंदा आहिनि की भक्ति योग जेको आहे उहो सभ खां सरल आहे, छाकाणि त उहे जेके माण्हू ईअं चवंदा आहिनि उहे ॿुधाईंदा आहिनि त जेको भक्ति योग कंदो आहे न उहो ध्यान योग न करे सघंदो आहे, ज्ञान योग न करे सघंदो आहे, ॿियो को योग करे न सघंदो आहे, तंहिं करे उहो भक्ति करणु शुरू लॻाए थी वेंदो आहे। घर में रखंदो आहे भॻवान जी मूर्ति ऐं शुरू घंटड़ी वॼाए करे भक्ति एकदम सरल आहे। लेकिन हिते असांखे सम्झणो आहे त योग चाहे को बि हुजे, उन योग जी सिद्धि आहे भॻवान सां प्रेम जो संबंध स्थापित करणु। वास्तव में Bhakti yoga is actually the highest stage of yoga. जेको भक्ति योग आहे न उहो योग जी सभ खां हाईएस्ट स्टेज आहे। हिते भॻवान योग जा ॿ स्तर ॿुधाया, हिकिड़ो आहे योग आरूढ़ ऐं योग आरूढ़ माना जेको स्टार्ट में आहे योग जे अञा पहिरें ॾाके ते आहे, उनखे छा करिणो आहे? आरुरुक्षो मुनिर योगम कर्म कारणम उच्यते, उनखे कार्य करिणो आहे ऐं कार्य करण सां हृदय शुद्ध थी वेंदो। उन खां पोइ ॿियो स्टेज ईंदो, योग आरूढ़स्य तस्यैव शमः कारणम उच्यते। जॾहिं उहो योग आरूढ़ बणिजी वेंदो तॾहिं उनखे कार्य जो त्याग करिणो पवंदो। संपूर्ण भौतिक कर्म जे फलनि जी का इच्छा ई न आहे, भौतिक कार्यनि जो बि त्याग करे मन जॾहिं आध्यात्मिकता में बिल्कुलु स्थिर थी वेंदो, जीव समाधीअ में अची वेंदो, त पोइ कार्य करण जी का ज़रूरत न आहे। वास्तव में असां हिते ध्यान योग पढ़ी रहिया आहियूं ऐं उन में असांखे अष्टांग योग जी विधियुनि जे बारे में ॿुधायो वेंदो। ऐं अष्टांग योग चवंदा आहिनि, अष्टांग यानी अठ विधि। अष्टांग योग जूं अठ विधियूं आहिनि। सभ खां पहिरीं आहे यम, ॿियो आहे नियम। नियम मतिलबु असांखे इहो करिणो आहे ऐं यम माना इहे शयूं न आहे करिणो, do and don'ts. ऐं छा छा न आहे करिणो, मतिलबु जेको शास्त्रनि में ॿुधायो वियो आहे की असांखे भौतिक वस्तुअनि में आसक्ति न आहे रखणी, कंहिंजी निंदा न आहे करिणी, कूड़ न ॻाल्हाइणो आहे, ग़लति कार्य न आहे करिणो आहे। ऐं इहे सभु छा आहिनि? इहे सभु यम आहे।
ऐं नियम छा आहे? जेको शास्त्रनि में ॿुधायो वियो आहे की सुबुह जो प्रभात जो उथणो आहे, भॻवान जे पवित्र नांव जो जप करिणो आहे, गीता भागवतम खे श्रवण करिणो आहे, भॻवान खे भोॻ लॻाइणो आहे ऐं जेके भॻवान जा फेस्टिवल्स आहिनि, भॻवान जे आवड़ बाई तिथि, उन्हनि ते उपवास रखणो आहे, एकादशी माना जेको शास्त्रनि में ॿुधायो वियो आहे सो करिणो आहे, उहो आहे नियम। ऐं जेको उन जे अपोज़िट आहे उहो नाहे करिणो, उहो ई आहे यम। जॾहिं ताईं असां यम नियम खे फॉलो न कंदासीं तॾहिं असां योग योग में या अष्टांग योग में मथे नथा वधी सघूं, अॻियाँ नथा वधी सघूं। ऐं इहे यम और नियम असांखे ॾाढे सुहिणे तरीक़े सां हर शास्त्र में ॿुधायो आहे। ऐं सभ खां वॾो जेको यम आहे सो छा आहे? छा शयूं नाहे करणियूं? चारि शयूं नाहे करणियूं। मांसाहार नाहे करिणो, नशो नाहे करिणो, अवैध संग नाहे करिणो ऐं जुआ नाहे खेॾणो। इहो चारि यम आहिनि ऐं पंज नियम आहिनि। छा करिणो आहे? भक्तनि जो संग करिणो आहे ऐं हरिनाम जो संकीर्तन करिणो आहे, नाम जप सोलह माला जप करिणो आहे, विग्रह सेवा करणी आहे, श्रीमद भागवतम जो श्रवण करिणो आहे। इहो आहे नियम। ऐं सभ खां वॾी जेकी ॻाल्हि आहे सा छा आहे? कुझु बि कार्य करिणो लेकिन इंद्रिय तृप्तीअ लाइ नाहे करिणो, बल्कि फल भॻवान जी प्रसन्नता खे प्रसन्नता लाइ करणु छॾिणो आहे। त पहिरियों आहे यम नाहे करिणो, ॿियो आहे नियम माना उहो करिणो आहे, ऐं टियों छा आहे? आसन। आसन जो मतिलबु आहे पोज़ीशन्स जी प्रैक्टिस। जीअं असां कहिड़े कहिड़े समय में कीअं वेही करे आसन वेहण जे तरीक़नि खे ॿुधायो वेंदो आहे। जीअं श्रीमद भगवत गीता जे पंजें अध्याय जे सतावीहें श्लोक में पाण पढ़ियो, स्पर्शान् कृत्वा बाहुर्बाह्याश् चक्षुषैवान्तरे भ्रुवौ प्राणापानौ समौ कृत्वा नासाभ्यन्तरचारिणौ। यानी सभिनी ग़ैर ज़रूरी इंद्रियनि विषयनि खे ॿाहिरि करे, दृष्टिअ खे ॿिन्ही भ्रुवनि जे विच में करे, नासनि जे अंदरि ईंदड़ ऐं वहंदड़ वाह खे रोके ऐं अहिड़ी रीति मन, इंद्रियनि ऐं ॿुद्धीअ खे वस में करे मुक्तीअ जो मक़सदु रखण वारो। मतिलबु इहे इहे छा आहिनि? इहे आहिनि आसन अलॻि अलॻि तरीक़े सां वेहण जा। ऐं आसन करण जो मक़सदु छा आहे? इन जो मक़सदु आहे ध्यान खे एकाग्र करण। जीअं असां आसन ते वेहंदा आहियूं त असांजो हूअं त छा हूंदो आहे, जेकॾहिं आसन न हूंदो आहे, असां माना पोज़ीशन्स जेके आहिनि उन्हनि खे न ॾिसंदा आहियूं त कॾहिं मन उते हूंदो आहे, कॾहिं उते हूंदो आहे, त सही तरह सां मन टिकंदो न आहे। आसन ध्यान खे एकाग्र करण लाइ। ऐं पोइ चौथो आहे प्राणायाम।
प्राणायाम मतिलबु सांसनि जी क्रियाउनि खे रोकणु, साह जेको खणंदा आहियूं न उनखे कंट्रोल करणु। ऐं उन जा बि अलॻि अलॻि तरीक़ा आहिनि, कुंभक, रीचक, पूरक, अलॻि अलॻि सांसनि जूं क्रियायूं हूंदियूं आहिनि, उनखे प्रैक्टिस कयो वेंदो आहे, उनखे चवंदा आहिनि प्राणायाम। हाणे ॾिसो, जॾहिं यम कंदा आहियूं माना इहे शयूं न आहे करिणियूं, नियम मतिलबु चारि नियम जो पालन करिणो आहे ऐं नाम अपराध खां बचिणो आहे, नियम कंदा आसन जी प्रैक्टिस कंदा आहियूं ऐं सांसनि जी क्रिया कंदा आहियूं, इहे चारि कम थींदा आहिनि न। उन खां पोइ मन एकाग्र थी वेंदो आहे धीरे धीरे धीरे। छाकाणि त कॾहिं कॾहिं भौतिक इच्छाऊं अचनि बि त बि जॾहिं इहो सभु अभ्यास कंदा आहियूं त उन योग जे भरपूर अभ्यास करण सां, उन जो प्रयास करण सां असां उन्हनि भौतिक इच्छाउनि खे रोकण जे क्षमता, शक्ति प्राप्त करे छॾींदा आहियूं। छाकाणि त असांजो जेको जेकी साधना हूंदी आहे न, यम नियम आसन प्राणायाम, उन जे करे असांजे अंदरि पावर अची वेंदो आहे। ऐं उन खां पोइ भले ई भौतिक माया आहे, इच्छाऊं ईंदियूं आहिनि, लेकिन उन्हनि खे बि रोके सघंदा आहियूं, तंहिंखे चवंदा आहिनि प्रत्याहार। प्रत्याहार मतिलबु मूंखे आध्यात्मिकता में उन्नति करणी आहे, तंहिं करे इहे भौतिक वस्तुअनि जी तरफ़ मूंखे आसक्त न आहे थियणो, भले अचनि पर जॾहिं उहो इन्हनि चारि नियमनि में एक्सपर्ट थी वेंदो आहे त मन उनजो उनजो स्थिर थी वेंदो आहे, तंहिंखे चवंदा आहिनि प्रत्याहार। प्रत्याहार। ऐं प्रत्याहार खां पोइ आहे जेको उहो आहे धारणा। धारणा जो मतिलबु आहे मन जेको आहे सो वन पॉइंटेड थी वञे, बसि विचलित थिए ई न। धारणा जे अंदरि मन हिकिड़ी जाइ ते टिकंदो आहे, माना बार बार पॉइंट आउट कंदा आहियूं की हिते ई मूंखे मन लॻाइणो आहे, हृदय जे अंदरि जेको परमात्मा वेठो आहे। ऐं उन खां पोइ आहे ध्यान। ध्यान में तीव्रता वधी वेंदी आहे, छाकाणि त पहिरीं जेको धारणा हूंदो आहे न उन में समय कमु हूंदो आहे, मन थोड़े टाइम लाइ विचलित न थींदो आहे, वरी उन खां ॿिए पॉइंट ते कॾहिं सोचंदो आहे। लेकिन ध्यान माना बहुत समय ताईं, घणे समय ताईं असां हिकु भॻवान जो चिंतन करे सघूं था। ऐं उनखे जॾहिं असांजो ध्यान जॾहिं परफेक्ट थींदो आहे तॾहिं अंतिम स्टेज ईंदी आहे जंहिंखे चवंदा आहिनि समाधि।
समाधि मतिलबु जीव पूरे जो पूरो आध्यात्मिकता में लीन थी वञे। ऐं जॾहिं इहे सभई कार्य थींदा आहिनि, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान ऐं समाधि, इहे अठ ई वस्तु जॾहिं थी वेंदा आहियूं, उन्हनि खां इन्हनि जो हाईएस्ट स्टेज छा आहे? समाधि। ऐं जॾहिं जीव समाधि जे स्तर ते पहुचंदो आहे तॾहिं जीव जी उहा परफेक्शन आहे। लेकिन समाधि बि अलॻि अलॻि योगियुनि जे लाइ उन समाधीअ जो अर्थ बि डिफरेंट डिफरेंट हूंदो आहे। मतिलबु जहिड़ो योगी आहे उहो उन लाइ ओहिड़ी समाधि। जीअं माँ तव्हांखे ॿुधायां कहिड़ा योग आहिनि, ध्यान योग, ज्ञान योग ऐं भक्ति योग, टे प्रकार जा योगी। त जेके ज्ञान योगी आहिनि उन्हनि जी समाधि कहिड़ी आहे? निराकार ब्रह्म में पूरी तरह लीन थियणु, इहा आहे ज्ञान योगियुनि जी समाधि। ॿिया आहिनि अष्टांग योगी, यानी पंहिंजी चेतना खे हृदय में वेठल भॻवान में फोकस करण वारा हूंदा आहिनि। ऐं जीअं पाण चवंदा आहियूं ध्यानावस्थित तद्गतेन मनसो पश्यन्ति यं योगिनः, जेके योग अभ्यास कंदा आहिनि अष्टांग योग, उहे छा कंदा आहिनि? मन में वेठल परमात्मा ते पंहिंजो ध्यान लॻाईंदा आहिनि। ऐं पोइ जेके आख़िरी योगी आहिनि, जेके सर्वश्रेष्ठ आहिनि, से कहिड़ा आहिनि? भक्ति योग। भक्ति योग वारनि जी समाधि कीअं हूंदी आहे? पंहिंजी चेतना खे भॻवान श्री कृष्ण जे साकार रूप में ॼमा रखणु, बसि। जॾहिं जीव भॻवान श्री कृष्ण जे साकार रूप में पंहिंजी चेतना खे लॻाईंदो आहे ऐं कृष्ण जी प्रसन्नता जे अतिरिक्त कंहिं वस्तु ऐं व्यक्तीअ जे साथ को बि आकर्षण न रखंदो आहे, तंहिंखे भक्ति योग जी समाधि चवंदा आहिनि। सम्झ में आयो? हिते पाण टे प्रकारनि जी, टे डिफरेंट प्रकार जी समाधि जे बारे में ॿुधायो कि ज्ञान योगी जी समाधि कहिड़ी आहे? निराकार ब्रह्म में पूरी तरह लीन थियणु। अष्टांग योगी जी समाधि कहिड़ी आहे? हृदय में वेठल परमात्मा जे प्रति पूरी पंहिंजी समर्पण करणु पंहिंजे भाव खे ऐं उन जो ई ध्यान करणु। ऐं भक्ति योग जी समाधि कहिड़ी आहे? त पंहिंजी चेतना खे भॻवान श्री कृष्ण जे साकार रूप में ॼमाए रखणु। ऐं जॾहिं इन्हनि टिन्ही समाधियुनि जे बारे में बि जेकॾहिं असां ॾिसूं त हिन जो निष्कर्ष इहो निकिरंदो की भक्ति योगा ई सभिनी खां हाईएस्ट समाधि आहे, भक्ति योगा ई सभिनी खां हाईएस्ट आहे। छाकाणि त जेको भक्त हूंदो आहे न, उहो योगी बि आहे ऐं उन ई टाइम ते सन्यासी बि आहे। भक्त योगी बि आहे, सन्यासी बि आहे। इन जो मतिलबु छा आहे? भक्तीअ जे साथ ॿ शयूं ईंदियूं आहिनि, हिकिड़ो ईंदो आहे ज्ञान, ॿियो हूंदो आहे वैराग्य। ज्ञान सां असांखे ख़बर पवंदी आहे की माँ आत्मा आहियाँ ऐं माँ भॻवान जो आहियाँ, तंहिं करे भॻवान सां हिकिड़ो संबंध जुड़ंदो आहे, जंहिंखे चवंदा आहिनि योग, माना जोड़णु।
ठीकु आहे? जॾहिं ख़बर पई वई संसार सां मुंहिंजो को रिश्तो न आहे, भॻवान जो आहियाँ, भॻवान खे प्राप्त करिणो आहे, त पोइ उहो योग आहे। ऐं उन ई समय उहो सन्यासी बि आहे, मतिलबु की उन ई टाइम ते उनखे ख़बर बि पवंदी आहे न की संसार सां त मुंहिंजो कोई संबंध न आहे, बसि हिसाब किताब पूरो करण लाइ आयो आहियाँ, तंहिं करे वैरागी, वैराग्य प्राप्त थींदो आहे। वास्तव में भक्तो जेके तत्वदर्शी आहिनि उहे ॿुधाइनि था की परम सत्य जा टे फेस आहिनि। कहिड़ा? वदन्ति तत्तत्वविदस्तत्त्वं यज्ञानम अद्वयं ब्रह्मेति परमात्मेति भगवानेति शब्दते। हिकिड़ो ब्रह्म आहे, निराकार ब्रह्म, ऐं ॿियो आहे परमात्मा जेको सभिनी जे हृदय में रहंदो आहे, ऐं टियों हूंदो आहे भॻवान। त निराकार ब्रह्म वारनि जी समाधि कहिड़ी आहे? उहो निराकार ब्रह्म जो, जेके ज्ञानी आहिनि उहे निराकार ब्रह्म जो ध्यान कंदा आहिनि, जेके योग योगी आहिनि से परमात्मा जो ध्यान कंदा आहिनि। लेकिन असल में निराकार ब्रह्म काथों आयो आहे? भॻवान गीता में ॿुधाइनि था, ब्रह्मण्यो ही प्रतिष्ठा हम, की उहो निराकार ब्रह्म जेको आहे सो मुंहिंजे ई तेज खे चवंदा आहिनि, मूंखां इहो प्रकट थियो आहे। परमात्मा बि भॻवान श्री कृष्ण जो ई अंश आहे। ऐं भक्ति योगा हाईएस्ट इन करे आहे की भक्त जॾहिं भॻवान श्री कृष्ण जी भक्ति कंदो आहे तॾहिं उहो निराकार ऐं परमात्मा ॿिन्ही खे सम्झंदो आहे। ऐं सभई छाकाणि त भॻवान जा ई, भॻवान उन्हनि सभिनी जो उद्गम आहे। ऐं छाकाणि त जॾहिं वृक्ष वृक्ष जी जड़ में पाणी ॾिनो वेंदो आहे तॾहिं सभु कुझु, सभु उनजा टहनियूं, पत्ता, फल, गुल सभु अन संतुष्ट थी वेंदा आहिनि। छाकाणि त सदैव श्री कृष्ण जे मथां ध्यान करण सां कृष्ण जे ई विषय में जॾहिं उहो भक्त सोचींदो आहे, छाकाणि त हुनखे पतो आहे, ख़बर अथसि त कृष्ण ई असांजो लक्ष्य आहे, तंहिं करे उहो कॾहिं बि मटीरियल एक्टिविटीज़ या भौतिक वस्तुअनि जी तरफ़ आकर्षण न थींदो आहे, केवल आध्यात्मिकता ॾांहुं निहारींदो आहे की मुंहिंजी वास्तविक लक्ष्य छा आहे। भक्त सदैव योगा जे हाईएस्ट स्टेज ते हूंदो आहे। श्रील प्रभुपाद जी ॿुधाइनि था यहाँ हिते तात्पर्य में की लास्ट पैराग्राफ में श्रील प्रभुपाद जी चवनि था, पर कृष्ण भावना भावित पुरुष शुरुआत खां ई समाधीअ में स्थित आहे, छाकाणि त हू सदाई कृष्ण जो ध्यान करे थो ऐं लगातार कृष्ण जी सेवा में लॻल हुअण करे हुनखे सभिनी भौतिक कार्यनि खे त्याग कयल सम्झियो वेंदो आहे। माना उहो शुरुआत में अञा पहिरियों जॾहिं उहो कृष्ण भावना भावित थींदो आहे, कृष्ण कॉन्शियस में ईंदो आहे, उन ई टाइम ते उहो समाधीअ में ईंदो आहे, छाकाणि त उहो सदाई कृष्ण जो ध्यान कंदो आहे, डायरेक्ट सां भॻवान जो ध्यान लॻाईंदो आहे, साम्हूं भॻवान जी विग्रह, भॻवान सां प्रेम कंदो आहे, भॻवान सां ॻाल्हाईंदो आहे भक्त।
ऐं लगातार कृष्ण जी सेवा, चाहे उहो कुझु बि करे रहियो आहे, चाहे खाई रहियो आहे, चाहे स्नान करे रहियो आहे, चाहे कमाए रहियो आहे, चाहे शॉ-, शॉपिंग करे रहियो आहे, हमेशह कृष्ण जी सेवा हूंदी आहे। हे माँ फ्रूट्स छा जे लाइ वठी रहियो आहियाँ? भॻवान खे खाराइण लाइ। माँ प्रसाद छा जे लाइ बणाए रहियो आहियाँ? भॻवान खे भोॻ लॻाइण लाइ। माँ घर जी सफ़ाई छा जे करे करे रहियो आहियाँ? ताकि भॻवान जो मंदिर आहे, तंहिं करे भॻवान जे मंदिर जी सफ़ाई। माना हर टाइम ते उहो इहो सोचींदो आहे की माँ भॻवान जी सेवा कंदो करे रहियो आहियाँ। ऐं इन करे सभिनी भौतिक कार्यनि खे त्याग कयल सम्झंदो, यानी कि उहे सभई कार्य हाणे आध्यात्मिक स्टेज ते हली वेंदा आहिनि। यादि रखो, भक्तीअ में अॻियाँ वधण लाइ कर्म खे न आहे छॾिणो, बसि पंहिंजी कॉन्शियसनेस खे चेंज करिणो आहे। कर्म त उहो ई कंदासीं, कर्म त जेको असांजा वास्तविक कर्तव्य आहिनि, माता जा कर्तव्य, पिता जा कर्तव्य, स्टूडेंट्स जा कर्तव्य, उहे निभाईंदासीं, पर Krishna consciousness means change of the consciousness. त असांजी जेकी कॉन्शियसनेस आहे, जेकी असां पंहिंजी इच्छा लाइ करे रहिया आहियूं, उहे कर्म बसि भॻवान जी प्रसन्नता लाइ कंदा आहियूं। लेकिन हिते हिकिड़ी ॻाल्हि ॾाढी सम्झण जी आहे की भले ही कृष्ण भावना भावित जेको व्यक्ति हूंदो आहे उहो हाईएस्ट योग जे स्तर ते आहे, लेकिन इन जो मतिलबु इहो न आहे त जेके भक्त आहिनि उहे इहो सोचनि त बसि असां त सर्वश्रेष्ठ स्थान ते आहियूं ऐं असांखे हाणे कुझु बि सावधानी बरतण जी ज़रूरत न आहे। जेकॾहिं जो कोई पहाड़ जे मथां ई चोटीअ ते बीठो हूंदो आहे न, उनखे त अधिक सावधानीअ जी ज़रूरत हूंदी आहे, छाकाणि त ज़रा सी बि असावधानी उनखे हेठि किरण जो कारण बणिजी सघे थी। जेको हिकदमि मथे हूंदो उनखे त और बि ध्यान सां सावधान रहणु घुरिजे। ऐं हिकु भेरो जेकॾहिं हेठि किरी पवे, मथां वरी चोटीअ सां जेकॾहिं वरी हेठि किरी अचे त उन जे लाइ मथे चढ़णु ॾाढो कठिन थींदो आहे। तंहिं करे भक्ति योगी भले ई सदाई समाधीअ में हुजे थो, पर हमेशह उनखे सावधान रहणो आहे ऐं पंहिंजी साधना खे, पंहिंजी सेवा खे हमेशह पंक्चुअलिटी जे साथ, सिंसियरिटी जे साथ करिणो आहे। ऐं सभ खां पहिरीं उन जी साधना छा आहे? पहिरीं सभ खां साधना इहा आहे की अभक्तनि जो संग कॾहिं न आहे करिणो। बसि अभक्त, छाकाणि त जेसि ताईं असां अभक्तनि जो संग न त्यागींदासीं तेसि ताईं हर क्षण असांजे किरण जो ऐं डपु लॻो हूंदो। अभक्त जेके भॻवान जा भक्त न आहिनि उन्हनि जो संग न आहे करिणो। ऐं उन खां गॾोगॾु छा करिणो आहे? भक्तनि जी निंदा कॾहिं न आहे करिणी।
भक्तनि जे साथ रही करे असांखे बेशक कंहिंजे अंदरि कोई अवगुण ॾिसण में अची सघे थो, लेकिन कॾहिं बि कहिड़ी बि स्थितीअ में कहिड़े बि भक्त जी निंदा हृदय सां बि नाहे करिणी, छाकाणि त निंदा असांखे असांजी जेकी साधना आहे न उनखे हिकु क्षण में नष्ट करे सघे थी। तंहिं करे अभक्तनि खां हमेशह दूर रहणो आहे ऐं भक्तनि जी कॾहिं बि निंदा नाहे करिणी, उन्हनि जो कॾहिं अपमान नाहे करिणो, उन्हनि जो कॾहिं दिलि न ॾुखाइणो। ऐं उन खां गॾोगॾु पंहिंजो जेको नियम आहे, सभ खां वॾो भक्तीअ जो नियम छा आहे? सोरहं माला जप। इन खां वॾो को नियम आहे न आहे। सोरहं माला जप जेतिरो सिंसियरिटी जे साथ असां कंदासीं ओतिरो ई अधिक असां भक्तीअ में उन्नति कंदासीं। ऐं जीअं इन पंहिंजी साधना खे, पंहिंजे सोरहं माला जप खे जॾहिं असां ढीलो छॾींदासीं तॾहिं करे कॾहिं बि असां पंहिंजे स्तर तां हेठि अची सघूं था। सोरहं माला जप, अभक्तनि जो संग त्याग ऐं भक्तनि सां संग करणु ऐं उन सां गॾोगॾु प्रभात जो उथणु, एकादशी जो उपवास रखणु ऐं सभ खां सभ खां ज़रूरी जेको आहे सो आहे भॻवान जी कथा जो श्रवण करणु। कॾहिं बि न छॾणु घुरिजे। भले ॿी साधना असांजी नंढी ढरी थी वञे, लेकिन पोइ बि कथा श्रवण कॾहिं बि नाहे छॾणो। ऐं जेकॾहिं ज़रा सी बि असावधानी थी वेंदी त हेठि किरण जो अंदेशो आहे, तंहिंखे हमेशह सावधानीअ सां असांखे अॻियाँ वधणो आहे। बेशक भक्ति योग सरल आहे, लेकिन तीव्रता जे साथ असांखे पूरी सिंसियरिटी जे साथ, पूरी सावधानी जे साथ अॻियाँ वधणो आहे। पंहिंजे समय खे नष्ट नाहे करिणो। ऐं जेके असांजा नियम आहिनि, गुरु महाराज ॾिना आहिनि, चारि नियम जो पालन करिणो आहे, सोरहं माला जप करिणो आहे, मंगला, संध्या, एकादशी, उन्हनि खे ॾाढे दृढ़ता जे साथ भॻवान जी ख़ुशीअ जे लाइ करिणो आहे। इहो योग जो सभ खां हाईएस्ट स्टेज आहे, जेको असांखे हिन अध्याय जे अॻियाँ वारनि श्लोकनि में जीअं ख़बर पवंदी। ऐं अंतिम श्लोक में भॻवान निश्चय कंदा की योगियुनि में सभ खां महान योगी उहो आहे श्रद्धावान भजते यो माम। तव्हां सभिनी जा लख थोरा जो एतिरो प्रेम सां ॿुधी रहिया आहियो। कृपया मूंखे आसीस कयो त माँ पंहिंजी सेवा ऐं साधना खे चङे तरीक़े सां करे सघां। HARE KRISHNA.